हेलो एब्रीवन, कैसे हो आप, I hope आप सब ठीक होंगे, और वेलकम बैक टू आवर न्यू ब्लॉग, आज जो है मैं रुकी हूँ यहाँ पे, और आज दिखाऊंगे आपको पंजाब का भी, यह मेरे जो पोडोसी है, उनकी बेटी है, हम जा रहे हैं दुकान में, और साथ मैं मैं लाओंगे दूद भी, और आपको दिखाते हूं, यहाँ हमारे रूम से निकलते हैं, यह सौटकट रास्ता है, जो जाएगा शॉप तक, तो यहाँ जो यह मैं दिखा रहे हूं आपको, जो मेरा रूम है, वो पढ़ता है पंजाब में, और बस यह नाले की बांडरी है, और यहाँ यह जो घर है, यह पढ़ते हैं हिमाचल में, हम जो सिर्फ एक नाले की बांडरी है, स्कूल जो है हिमाचल में है, और जो में ने रूम रखा है, वो है पंजाब में, तो यहाँ पे देखेंगे, आप बिलकुल प्लीन से घर होते हैं, बिलकुल कोई हाइट वाले नहीं होते हैं, वैसे तो सिंगल स्टोरी होए, मैक्सिमम, और यहाँ पे देखेंगे, बहुत सारी बेंसे और गाये भी बन दिवी हैं, आपको हर घर में मिल जाएंगी, पांसे दस, और सबने यहाँ पे दूद बहुत सारा मिलता है, और बिलकुल प्योर, और साथ में यह बहुत सुंदर सुंदर घर हैं, यहाँ से बीच से हम स्कूल को जाते हैं, यहाँ स्कूटी भी आप ले जा सकते हैं, और यह है में जो आनंदपूर से स्कूल के लिए आता है रास्ता, यह है में रोड जिस पे मैं आती हूँ, और जी यहाँ सामने है पीपल, यहाँ है हमार एम्दियम वाली का घर वहीं से मैंने दूद लेना है और जो साइड में है केले लगे हुए और देखो कितना प्लेन और जो है अब मक्की की फसल है और कुछ लोगों ने घास भी बीजा हुआ है तो अभी चलते हैं हम दूद को हम जी जाँ हुआ है अब ही मैं वापिस पहुंच चुकी हूँ रूम में आके और देखो नीचे वैठी है भूल भूल आपको अगर ब्लॉग अच्छा लगा होगा तो लाइक सेयर और सस्क्राइब करना ना भूले थैंक यू सो मच